बिस्मिल्ला इर्वाह्मान इर्वाहिम असलामलेकिम दिया स्टूडेंट्स आज की वीडियो के तरह हम क्लास 6 कम्यूटर चैप्टर नंबर 6 टीटिटल सीटीजन्शिप को स्टार्ट करने जा रहे इससे पहले चैप्टर नंबर 1 से चैप्टर नंबर 5 ताकि वीडियो के लि सब्सक्राइब कर सकते हैं तो पहला क्वेशन है वीडियो फॉल्विंग रिस्पोंसिबिलिटी या सिटीजन मस्ट कामनी बिद जो रिस्पोंसिबिलिटी है सिटीजन के वह कौन-कौन सी होता क्या है वह चारों आप आप्शन है फॉर रूल्स एं लाज है प्रेक्स टॉल सब्सक्राइब के जो मेंबर्स है उनकी रिस्पोंसिबिलिटी क्या है उसके लिए यह तीनों आप्शन है तो आपने आल के पड़िक करने हैं विच और फॉल्विंग इस नार्ड कंप्यूटर लैब रूल में यह रूल नहीं है कि डू नार्ड यूज प्रिंटर इन लैब ड़िक पॉल्विंग यह तो आप य। ऑफॉल्विंग यह रूल यज पर ट्र यूल प्रट इन वो उवस ट है उक्षा प्रिंटर लैब को रूल्य ओंटर लैब को ठोग जूल इस सब्सक्राइब को डॉल्ग यह तो क्या है इस नार्ड प्रिंग धूल्ग इस उन्टेश मेंस रिसाइकलिंग यूर ओवर प्रिवियस वर्क सेल्फ डेश ब्लागरिजम मेंस कॉपी परहेप्स एंड आइडिया फ्रांट तो तो वह है पैट वर्क प्रिवान में डिफाइन सीटिजन्शिप तो पेजटी सैवन को पर इसकांस मजूद है मैंबर ओफा कम्यूनिटी इ और राजिआ हैं सीटिजन्शिप तो पाकिस्तान का हिस्सा है उसके शहर ही है सेकिन एफ वाट इस डीजिटाल सीटिजन्शिप चैक्याम राद आए c88 पेढास मजूद हैं लिगिदिचल सीटिजन्शिब इटिजिजन्शिप इस डा अबिलिटी ओवां आ शीटिजिग द इस प्राइब है इसको पर है इसको पर ही हम समझुद है इस पॉर्स डेटी के इन दर है जी बी होने ज्ट अंट रॉड थी फॉर रूर्स एंड डॉड रिस्पेक्ट दी राइट ओफ फ़दर्स प्रैक्टिस टॉलरेंस वी इंफॉर्म अबोर्ड वर्ल आरूंड यू रिस् सब्सक्राइब के जो सब्सक्राइब आपने बताने है एटी एट पेज को परहां समझुद है अल्मेरिक इंदर पहला जी है व सेस्टू फोन कंप्यूटर्स एंड इंटरनेट अंडर्स्टेंड हो टेक्नालोजी शेप आवर सोसाइटी में ओनलाइन क्म्यूनिकेशन पॉ सब्सक्राइब को परहां समझुद है वैसे डू नाट पूर और ड्रिंग इन केम्यूटर लैब दू नाट गो और अनपूफ साइट ऑनली यूज यू असाइंड कंप्यूटर दू नाट चेंज इस सैटिंग ओन दा कंप्यूटर आस्क परमिशन तू डॉन्लोड उन्हें अने प्मांव यहां पर कुछ और यहां पर 5 हो दते हैं मेर Parks को फो अपिससे कोई से भी 5 कर सकते हैं कि हौः कापि नग्माइग कापिराइट का य्यकिछ त कोट सकते हैं इन के साइब हुआ में तुपरकोट क्यों सेया शोड़ गोचान बॉंट प्लॉज कर सकते हैं और सक्ष Deixa करने फ़रमेर्व प्लॉजें प्लॉज पहलों पोस्त ते जाएं चैज आजेश करते हैं is an offense justify your answer 89 page को परांसर में जूद है plagrism plagrism other works or ideas as your own with or with or constant is called plagrism discover all publishers and unpublishers material whether in electronic or in printed form plagrism is academic dishonesty and disciplinary offense what is piracy piracy is 90 stage of piracy the act of illegal reproduction copyright materials such as books computer programs and films is called piracy what are the ethical issue while suffering online 90 page of piracy it refers to an individual control our sharing personal information प्रिण बिहार Yeah फिर्फितिकना प्रिश्रय पना है सब्सक्राप्दाइन आखरी सब्सक्राइग, वार्चिछम्टम्टिकना प्रिफित the rules of being safe and responsible online 91 page cover answer just to handle do not share personal information online think about what you are sharing before you share always seek permission before you share a picture of someone also online do not speak to strange online tell an adult of some ask to meet you online next solution number one let discuss the importance of vitWe consider that everyone using internet connection is a digital citizenship, that's why the concept of Migrant Digital Citizenship becomes a part of our life.. no matter quan age or person, knowing how to be safe and respectful is the necessity in Digital society. second app what do you mean by be safe and responsible in digital citizenship 91 पेशर अजीद कर अचर अच मेर दोडे में answer being a responsible digital citizen means having skill to part in online community life in an ethical and respectful way responsible digital citizenship also members behaving lawfully protecting your piracy and debt of others recognize your rights and responsible when using digital media or skin the rules do not share in person personal information online think about what do you are sharing before you share always seek permission before you sharing a picture of someone do not speak strange online tell an adult of something tell an adult if someone asked to meet you online let's do what is bloggerism write down its type 89 page ke upper aunt milaga bloggerism presenting other words or ideas as your oven with or without constant is called progrism discover our publisher and unpublished material whether in electronic or in printed form bloggerism is academic dishonesty and disciplinary offense type of bloggerism means bloggerism and entire text perhaps in bloggerism means referencing someone else ideas and presenting them as if they borrow you own original thoughts patchwork bloggerism means copy perhaps and ideas from different source and from compiling them into a new text self-progrism means this like recycling previous work that you have already submitted or published online information write down ethical standards of sourcing online information 90 page ke parans majood hain ethical standards maji hai you need to be aware of where to look for information how to assess it and how to use it you must also be able to analyze your source to check that they are relevant and of a suitable nature to be included with your work we can use following specs currency the time blindness of the information levelancy the importance of the information to your context authority the source of other information accuracy variability and correctness of the content purpose the reason for which the information exists last of what issue can be saved by excessive use of ict devices so answer the one health issue that can occur after using computer for a long time is eye strain this is case by looking at a monitor which is constant distance away the muscles that focus your eyes do not move and so get tired and painful eye strains also case handicaches which should take regular breaks to avoid eye strain problem back and neck edge many people suffer from the back and neck pain after working at a computer for a long time this is usually due to them having a bad sitting position reputative strain injury any repetitive movement can result in a health problem called reputative strain injury proper position when using computer posterization position be perfect proper position has been described in following figure monitoring that correct sitting always try always keep in mind proper position of when and where you operate the computer this position will make other physically comfortable and see you know